Hello everyone, Tarot with M Singh में मैं एम सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमेशा की तरह इवनिंग में मैं आ गई हूँ आपके लिए एक और नई रीडिंग लेकर। आज की रीडिंग का थंबनेल आपने देख लिया होगा। आपके पर्सन आपसे क्या कुछ कह देना चाहते हैं, क्या है उनके दिल में जो वो आपसे शेयर करना चाहते हैं, अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स नहीं कर पा रहे हैं तो हम मैसेज के थ्रू देखेंगे कि क्या एनर्जीज़ हैं उनके सबकॉन्शियस माइंड में। अगर आपसे उन्होंने ये चीज़ें कह दी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा अपना एक्सपीरियंस, और अगर नहीं कही हैं और आने वाले समय में आपसे सेम चीज़ें कहते हैं तो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल्स रखी हैं, आपके लिए आसानी हो इसलिए ये पाइल नाम से हैं। आपके पर्सन के नाम का फर्स्ट लेटर अगर ए से एम के बीच में है तो आप चूज़ करेंगे पाइल वन, और अगर एन से जेड के बीच में है तो आप चूज़ करेंगे पाइल टू। तो मैं मैसेजेस लूँगी इन दो खूबसूरत से डेक से, और इन दोनों डेक से हम लेंगे टू टू थ्री कार्ड्स, या हम देखेंगे एनर्जी वाइज क्या एनर्जीज आती हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पाइल वन से शुरू करेंगे, ए से एम। आपके पर्सन अभी इस वक्त क्या है जो आपसे शेयर कर देना चाहते हैं, क्या है जो बोल देना चाहते हैं। Okay, okay, one more card, okay, ठीक है। क्या है आपके पर्सन के दिल दिमाग में जो वो आपसे कह देना चाहते हैं या कह देना चाहती हैं अभी इस वक्त, जिनके भी पार्टनर के नाम का फर्स्ट लेटर ए से एम के बीच में है। Okay, two more cards, okay, one more card, कौन आना चाहता है? Okay, bottom of the deck है हमारे पास man holding a coin. So यहाँ पर जो एनर्जी है उसके अकॉर्डिंग आपके पर्सन क्या चीज़ें हैं जो आपसे शेयर कर देना चाहते हैं। सबसे पहले वो आपसे ये शेयर करना चाहते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा डीप कनेक्शन, बहुत ही ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, एक अनब्रेकेबल बॉन्ड आपके साथ फील करते हैं। जब भी आपके बारे में सोचते हैं या सोचती हैं, ये बहुत डीप लेवल पर जाकर सोचते हैं। इस रिलेशनशिप को लेकर इन्होंने बड़ी रिसर्चेस की हैं। कहने का मतलब है कि बहुत सारे हमारे लाइफ में ऐसे रिलेशनशिप्स होते हैं जो हमारे लाइफ में कब आए कब निकल गए हमें बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं होता है।
बहुत सारे लोग हमारे लाइफ में आते हैं, चले जाते हैं, हमें नाम भी भूल जाता है कि कब आया था, कौन आया था, बहुत सोचने के बाद हमें नाम याद आता है। तो आपके और आपके पर्सन के बीच में ऐसा क्या है जो आप दोनों दूर होकर भी दूर नहीं हो सकते हैं? ब्रेकअप होने के बाद भी आप दोनों अटैच्ड हैं, दूर रहकर भी, लॉन्ग डिस्टेंस होकर भी आप दोनों अटैच्ड हैं। आप दोनों कितना भी अपने आप को खींच तान कर अलग करने की कोशिश करें, बट फिर भी आप अलग नहीं हो सकते। तो ये चीज़ों पर इन्होंने बड़ी रिसर्च करी हुई है कि कुछ ना कुछ तो है जो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर ये भी आपसे वो शेयर करना चाहते हैं कि जब भी आपसे नो कांटेक्ट में होते हैं या होती हैं, ये आपको स्पाई करते हैं, ये आप पर पूरी नज़र रखते हैं कि आप कब ऑनलाइन आ रहे हो, कब आप ऑफलाइन हो रहे हो, कब आप कोई स्टेटस डाल रहे हो, स्टेटस में क्या डाल रहे हो, उसका स्क्रीनशॉट लेकर रखते हैं ताकि ये पढ़ के उसकी मीनिंग <laughs> देख सकें। मतलब कहते हैं ना कि बहुत, जैसे यहाँ पर वेल की एनर्जी है, कुआँ गहरा होता है, ठीक वैसे ही आप दोनों का जो रिश्ता है वो बहुत गहरा है। वो मतलब इतना आसान नहीं है मिटा देना अपने दिल से इनका नाम या मूव ऑन कर लेना, या कितना भी आपका पर्सन कैसा भी हो आपका पर्सन, अगर आपके पास उससे बेटर चॉइसेस आएंगे तो भी आप अपने पर्सन को ही चूज़ करेंगे। तो ये एक बॉन्ड है जो इन्हें फील होता है आपके साथ। साथ ही साथ इनकी <clears throat> जो सेकंड सिचुएशन है जो ये आपसे शेयर कर देना चाहते हैं या कर देना चाहती हैं, वो ये है कि कभी भी अगर ये आपसे सेपरेट होते हैं या आपसे दूर रहते हैं तो इनका ये सोचना है या इनका ये कहना है कि आप निश्चिंत रहा करें क्योंकि ये लौट कर वापस आपके पास ही आएंगे या आएंगी। तो हो सकता है ये चीज़ें इन्होंने आपसे बोली हों कि हमेशा मेरी उम्मीद रखना कि मैं लौट कर वापस तुम्हारे पास ही आऊँगा या आऊँगी, हो सकता है आगे चल के बोलें। तीसरी जो बात ये आपसे शेयर करना चाहते हैं वो ये कि ये किसी भी सिचुएशन में हो, कितनी भी प्रॉब्लम में हो, किसी भी तरह के कर्मास को फेस कर रहे हो, कितने भी ब्लॉकेजेस हों आप दोनों के रिलेशनशिप में, बट जब भी ये आपसे दूर होते हैं तो जितने आंसू आप गिराते हो उतने ही हर्ट, उतने ही पेन इनको भी फील होते हैं। ऐसा नहीं है कि इस रिश्ते में सिर्फ एक तरफा है सब कुछ, नो। यहाँ पर डिवाइंस की ब्लेसिंग है, यहाँ पर एंजल्स की ब्लेसिंग्स हैं, यहाँ पर स्पिरिट गाइड्स की ब्लेसिंग है आप दोनों के रिलेशनशिप में। जब भी आप सेपरेट होते हो, आपके पर्सन और आपको एक करने के लिए बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे एंजल्स, बहुत सारे असेंडेंट मास्टर्स लग जाते हैं। कुछ ना कुछ साइंस आपको देना, कुछ ना कुछ साइंस आपके पर्सन को देना। यहाँ पर स्पिरिचुअल जर्नी का डोर ओपन हुआ है आप दोनों के रियूनियन से। हो सकता है पहले आपको कोई नॉलेज ना रही हो स्पिरिचुअलिटी की, आप अपने लाइफ में बिज़ी हो, अपने स्कूल कॉलेजेस कर रहे हो, बॉलीवुड मूवीज़ देख रहे हो, हॉलीवुड मूवीज़ देख रहे हो, अचानक से आपका बिल्कुल 360 चेंज हुआ है। आप रिसर्चेस कर रहे हो regarding angel numbers, regarding universe, regarding tarot readings, regarding whatever spiritualities. आप बुक्स पढ़ रहे हो, मोटिवेशनल स्पीकर्स आपको अट्रैक्ट कर रहे हैं।
आपके गाइड्स आपको अट्रैक्ट कर रहे हैं, लाइट वर्कर्स आपको अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो आपकी जो चेंज हुई है वो आपके पर्सन की वजह से हुई है। तो ये काफ़ी चीज़ें आप दोनों को फील होती हैं, स्पेशली आपके पर्सन को भी ये चीज़ें फील हो रही हैं। साथ ही साथ कई साइंस मिलते हैं। समटाइम्स ऐसा होता है कि आपसे ये कुछ बोलना चाहते हैं और आप पहले ही वो चीज़ें बोल देते हो, या ये आपसे कुछ बताना चाहते हैं और पहले ही वही चीज़ें आप अपनी बता देते हो जिनको लगता है कि काफ़ी चीज़ें हम दोनों की रेजोनेट होती हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो ये आपसे शेयर कर देना चाहते हैं लेकिन कह नहीं पाते हैं। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं related with their status, related with their financial stability, जो कि ये आपसे शेयर करना चाहते हैं कि ये जिस भी हालात में है ये कभी भी आपको छोड़कर मूव ऑन नहीं करना चाहते। ये हर सिचुएशन में आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, हर सिचुएशन में आपको स्टेबिलिटी ऑफर करना चाहते हैं, because we have man holding a coin with tree energy. साथ ही साथ बॉटम की एनर्जी है डोर टू रोमांस। तो लविंग रिलेशनशिप है आप दोनों के बीच में, बहुत ही सॉलिड बॉन्ड है, फिक्स्ड एनर्जी है, यहाँ पर टेम्प्रोरी एनर्जीज नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ नंबर्स आए हैं जो मैं आपको बता दूं। यहाँ पर नाइन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइव नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्री वन इंपॉर्टेंट है, सिक्स इंपॉर्टेंट है। तो हो सकता है वी हैव सेवन ऑल्सो। हो सकता है आपके पर्सन की बर्थ डेट का टोटल हो या बर्थ डेट हो या बर्थ मंथ हो, ठीक है। तो ये थी पाइल नंबर वन की रीडिंग। आपके पर्सन आपसे अभी इस वक्त क्या कह देना चाहते हैं या क्या कुछ शेयर कर देना चाहते हैं जो उनके मन में है, सबकॉन्शियस माइंड में है। होप कि इस रीडिंग से आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी ज़रूर मिली होगी। रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई हो या एनर्जी आपसे रेजोनेट हुई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। Thank you so much guys, bye bye. Hello pile number two, जिन्होंने भी पाइल नंबर टू एन से जेड की पाइल चूज़ करी है, अब मैं देखूंगी आपके पर्सन ऐसा क्या कुछ है जो आपसे शेयर कर देना चाहती हैं या शेयर कर देना चाहते हैं बट नहीं कर पाते हैं। तो हम फोर कार्ड्स लेंगे इस डेक से और फोर कार्ड्स लेंगे एनर्जी ओरेकल से। देखते हैं क्या एनर्जीज आपके लिए निकल कर आती हैं। ओके ओके, क्या कुछ है जो आपके पर्सन आपसे कह देना चाहते हैं जो नहीं कह पाते हैं। ओके, Bottom of the deck है एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़। फाइन, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूँ आपके पर्सन आपसे क्या कह देना चाहते हैं जो वो नहीं कह पाते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर निकल कर आई है वो ये कि ये आपके साथ एक होमली फीलिंग रखते हैं। मतलब अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपसे मूव ऑन कर लेंगे या ब्लॉक कर दिया है तो बात नहीं करना चाहते, या चीट कर रहे हैं या इग्नोर कर रहे हैं, या ब्रेकअप हो गया हम लोगों का, हम लोगों के रिलेशनशिप में अब कुछ नहीं बचा, तो ये गलत है। इनको कभी ऐसा लगता ही नहीं कि ये आपसे ब्रेकअप कर सकते हैं या आपसे दूर जा सकते हैं। यहाँ पर इनके थॉट्स में ऐसा है कि आप दोनों का जो बॉन्ड है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। साथ ही साथ ये इमोशनल लेवल पर आपसे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट रखते हैं। मतलब फिश की एनर्जी है, आप दोनों इमोशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं। कितने भी ब्रेकअप्स हो जाएं, कितने भी आप दोनों के बीच में ब्लॉक अनब्लॉक सिचुएशन हो, दूरियां आ जाएं, डिस्टेंस आ जाए, पहाड़ आ जाएं, प्रॉब्लम्स आ जाएं, ऑब्स्टिकल्स आ जाएं, कोई भी ऐसा नहीं है जो आप दोनों के रिलेशनशिप में सेपरेशन ला सकता है या ला सकती है, सिवाय आप लोगों के। इवन आप लोग भी खुद भी ब्रेकअप करेंगे तो वापस आ जाएंगे। यहाँ पर इन्हें आपके साथ एक हैप्पी फैमिली की एनर्जी फील होती है। मतलब ये आपको कभी अपने आप से अलग नहीं समझते हैं या नहीं समझती हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि जो कुछ भी हुआ they are very comfortable with you. मतलब इनको ऐसा लगता है कि कोई अपना ही है। जैसे हम मम्मी से झगड़ा कर लिए और थोड़ी देर बाद हम उन्हीं से जाके खाना मांग रहे हैं, यार खाना दे दो भूख लगी है। तो उस तरह की चीज़ें होती हैं कि मतलब ये आपको अपने घर का, अपने परिवार का एक हिस्सा समझते हैं कि आपसे कुछ भी बोल दिया, झगड़ा कर लिया, कुछ भी बोल दिया, किसी भी हद तक बोल दिया, आपको बहुत बुरा लगा, इनको बहुत बुरा लगा, लेकिन थोड़ी देर बाद या थोड़े मंथ के बाद या थोड़े टाइम के बाद इनको ऐसा फील होता है यार कुछ हुआ ही नहीं था, मुझे तो याद भी नहीं है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो ये फील करते हैं आपको लेकर कि आपके साथ एक होमली फीलिंग इनको फील होती है। साथ ही साथ इनको आपके साथ कुछ मेमोरीज़ याद आती हैं। हो सकता है ये चीज़ें इन्होंने आपसे शेयर करी हो, हो सकता है ना शेयर करी हो। इनको कुछ विजन्स आते हैं जो कि इनको ऐसा बताते हैं कि आपके साथ ये कहीं जा रहे हैं, कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं घूम रहे हैं, कहीं मंदिर में हैं, या कोई पिछले जन्म की कुछ यादें या पिछले जन्म से रिलेटेड कुछ प्लेसेस, विजन्स इनको आते हैं जो कि इन्होंने शायद आपसे शेयर किया हो, हो सकता है ना भी किया हो। यहाँ पर बहुत सारे लोगों के पर्सन ये भी शेयर करना चाहते हैं कि आपके पर्सन आपसे स्पेशली जब सेपरेशन में होते हैं ये बहुत ईगरली वेट करते हैं कि आप इन्हें मैसेज करो और आप इन्हें मनाने की कोशिश करो, भले गलती इन्हीं की हो।
तो ये भी चीज़ें हैं जो आपके पर्सन आपसे शेयर करना चाहते हैं कि ये हमेशा आपका या, याद करते हैं, आपको वेट करते हैं आपका। आपको ऐसा लगता है कि ये वेट नहीं कर रहे हैं, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, खुद से कॉल नहीं कर रहे हैं, बट एक्चुअली में ये बहुत शाई फील करते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि नहीं मेरी ईगो हर्ट हो जाएगी, या मैं ही क्यों जाऊँ बात करने, मैंने ही तो उससे झगड़ा किया था, जिसको बात करना है वो स्वयं आ सकता है। तो थोड़ा सा ईगो है इनके अंदर और अपने ईगो को भी ये पहचानते हैं, ये भी चीज़ें नज़र आ रही हैं बिकॉज यहाँ पर हिल की एनर्जी है, पहाड़ माउंटेन की एनर्जी है। माउंटेन रिप्रेजेंट मैस्कुलिन एनर्जी, बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक होना, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होना, तो इनको ये चीज़ें फील होती हैं कि ये इमोशनल तो हैं आपको लेकर बहुत ज़्यादा, लेकिन ये दिखाते नहीं हैं। इनको ऐसा लगता है जैसे कोकोनट होता है ना, बाहर से एकदम स्ट्रॉन्ग टफ और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, तो ये उस तरह की एनर्जी में है। आपके पर्सन दिखाते हैं कि ये बहुत ईगोइस्टिक हैं, इनको बात नहीं करनी है या ब्लॉक कर दिया और उसके बाद इनको फ़र्क नहीं पड़ता है, बट एक्चुअली में इनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। ये आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि ये आपके साथ सक्सेस चाहते हैं, ये हमेशा आपको जीतना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप में कभी भी हारना नहीं चाहते। ब्लॉकेजेस अपनी जगह हैं, हो सकता है फाइनेंशियल ब्लॉकेजेस हों, मनी रिलेटेड ब्लॉकेजेस हों, या आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, या तो आपके लाइफ में या इनके लाइफ में, जिसकी वजह से ब्रेकअप सिचुएशंस हुई हैं। लेकिन ये जानते हैं कि ये सिचुएशन होते हुए भी आप दोनों कभी सेपरेट नहीं हो सकते। यहाँ पर कोई ना कोई ऐसी बॉन्डिंग है, ऐसी ब्रिज है, या आप दोनों का कुछ ना कुछ ऐसा पास्ट लाइफ कनेक्शन है जो इनको और आपको खींच कर वापस लाता है। जैसे होती है ना एक टाइम ट्रैवल वाली एनर्जी कि वापस पास्ट में गए, वापस अच्छी चीज़ें याद की और फिर वापस एक हो गए, कोई बैड मेमोरीज़ नहीं है, कोई भी बात इनको बुरी नहीं लगती आपकी। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर। प्लस कलेक्टिव एनर्जी में यहाँ पर है एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़, मतलब आपके पर्सन अगर किसी सिचुएशन में टाइड अप हैं, स्टक हैं, तो इनको ये भी पता है कि ये आज नहीं कल उस सिचुएशन से निकलेंगे और आपकी तरफ ही आएंगे। तो ये भी ये जानते हैं, मतलब ये जैसे ही आपसे सेपरेट होते हैं इनको वो चीज़ें खाने लगती हैं, इनको ऐसा लगता है नहीं जल्दी से जल्दी मुझे चीज़ों को ठीक करना है और वापस उसको जाके क्लैरिटी देनी है, इसीलिए वो अनब्लॉक करते हैं, इसीलिए वो रिटर्न आती हैं या आते हैं। तो ये मैसेजेस आज के दिन में आपके पर्सन की तरफ से निकल कर आए हैं पाइल नंबर टू। होप आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिली हो, रीडिंग पसंद आई हो, आपकी एनर्जी से रेजोनेट हुई हो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much guys, take care of yourself, bye bye.